सारी संगत मिलकर बोलो जय गुरुजी, शुक्राना गुरुजी। गुरुजी के चरणों में कोट कोट नमन कीजिए और वंदना कीजिए, गुरुजी का धन्यवाद कीजिए, गुरुजी का कोट कोट शुक्राना कीजिए, अनंतम शुक्राना कीजिए कि गुरुजी आपका कल्याण कर रहे हैं, आपके परिवार का कल्याण कर रहे हैं। गुरुजी कहते हैं पुत्र तेरा Time आ गया है, अब तुझे जो मिलेगा जो तूने सोचा भी नहीं होगा, तुझे वो मिलेगा जो तू चाहता है। तो गुरुजी कहते हैं कि कर्म भी अच्छे करने पड़ेंगे और कर्म गुरुजी कहते हैं पीछा नहीं छोड़ता। लेकिन गुरुजी का ऐसा दरबार है, गुरुजी का बड़ा मंदिर ऐसा है कि यहाँ आने के बाद बुरे कर्म भी के लेख भी बदल जाते हैं। चलिए सुनते हैं कि हमारा कर्म क्या है और कर्म हमारा पीछा क्यों नहीं छोड़ता है। गुरुजी कहते हैं मादा बिच्छू की मृत्यु बहुत ही दुखदायी रूप में होती है। मादा बिच्छू जब अपने बच्चों को जन्म देती है तब ये सभी बच्चे जन्म लेते ही अपनी माँ की पीठ पर बैठ जाते हैं और अपनी भूख मिटाने हेतु तुरंत ही अपनी माँ के शरीर को ही खाना प्रारंभ कर देते हैं और तब तक खाते हैं जब तक कि उसकी केवल अस्थियां ही शेष न रह जाएं। वो तड़पती हैं और कहराती भी हैं, लेकिन ये अपने ये बच्चे पीछा नहीं छोड़ते और ये बच्चे उसे पल भर में ही नहीं मार देते, बल्कि कई दिनों तक मादा बिच्छू मौत से बदतर और असहनीय पीड़ा को झेलती हुई दम तोड़ती है। संगत जी, संगत जी, मादा बिच्छू की मौत होने के पश्चात ही ये सभी बच्चे उसकी पीठ से नीचे उतरते हैं, उसके पहले पीठ से नीचे नहीं उतरते हैं, अपनी माँ को ही खाते रहते हैं। संगत जी, कहने का भाव यह है कि चौरासी लाख के कुचक्र में ऐसी असंख्य योनियां हैं जिनकी स्थितियां अज्ञात है। कदाचित इसलिए भवसागर को अगम और अपार कहा गया है। संतमंत के मुताबिक यह भी मनुष्य योनि में किए गए कर्मों का ही भुगतान है। अर्थात इंसान इस मनुष्य जीवन में जो भी कर्म करेगा, नाना प्रकार की असंख्य योनियों में इन कर्मों के आधार पर ही उसे दुख और सुख दोनों मिलते रहते हैं। यह तय है और इसे बदला नहीं जा सकता। संगत जी, मनुष्य जन्म बड़ी ही मुश्किल से मिला है। जो गलियों के आवारा जानवर घूम रहे हैं ना, इन्हें भी कभी मनुष्य जन्म मिला था और इनमें भी कोई सेठ साहूकार या कुछ और होंगे। ये जो आप जानवर देखते हैं, पहले ये इंसान थे, लेकिन अपने कर्मों के आधार पर ये भी आज भुगत रहे हैं। इन्हें गुरु भी इन्हें नाम का भजन करने को कहते थे, तो ये भी हंसकर जवाब देते थे कि अभी हमारे पास समय नहीं है। जो मनुष्य जन्म हार गए परमात्मा की भजन बंदगी नहीं की और पशु योनि में आ गए। अब देखो समय ही समय है, लेकिन अब गुरु नहीं है। बेचारे गली गली आवारा घूमते हैं, कोई धुतकारता है तो कोई इन जानवरों को फटकारता भी है। कर्म बहुत रुलाते हैं संगत जी, इसलिए कर्म अच्छे होने चाहिए और किसी को भी यह कर्म छोड़ता भी नहीं है। लेकिन गुरुजी का ऐसा धाम है, गुरुजी का ऐसा बड़ा मंदिर है, गुरुजी का ऐसा बड़ा आशीर्वाद है कि यहाँ सब कुछ बदल जाता है। शुक्राना कीजिए, शुक्राना में बड़ी शक्ति है। जितना शुक्राना करेंगे उतना गुरुजी ब्लेसिंग करेंगे। और गुरुजी कहते हैं चंगा हो जाओ, तुम्हारा Time आ गया है। अगर हम अभी नहीं समझेंगे तो कब समझेंगे संगत जी। परमात्मा की बंदगी कर्म फलों को धो डालती है। हमें चाहिए कि हम नियमित परमात्मा का भजन सिमरन करते रहें और उस परमात्मा का, उस गुरु का शुक्राना भी अदा करते रहें। जय गुरुजी, शुक्राना गुरुजी। सभी संगत के लिए एक बड़ी बात, लोग कीचड़ से बचकर इसलिए चलते हैं कि अपने कपड़े खराब न हो जाए, और कीचड़ को यह घमंड हो जाता है कि लोग उससे डरते हैं। जय गुरुजी। जब भी कोई सत्संगी भजन बंदगी में बैठता है, वह कभी भी अकेला नहीं होता और न ही उसे अंदर भटकने दिया जाता है। उसे रास्ता दिखाने वाला गुरु हाथ और सच्ची ताकत सदा उसके अंग संग कर देते हैं। गुरुजी अंग संग रहते हैं। सत्संगी को अंतर में रहनुमाई के लिए, जिसके लिए हम भजन सिमरन करते हैं, वह रास्ता दिखाने वाला मालिक हमेशा हमारे साथ होता है। इसलिए हमें कभी भी किसी बात का डर या फिक्र संगत जी नहीं करना चाहिए। संगत जी, अगर हम बुरे लोगों की संगति में आकर इस संसार में बुरे कर्म करने लग जाते हैं तो हमें उन कर्मों का भुगतान करना पड़ेगा। पर अगर हम ये छोटे मोटे खोटे मंदे कर्म पहले ही कर चुके हैं तो आज हमारी भलाई इसी में है कि उस परमपिता परमात्मा गुरु जी के पास वापसी के मार्ग पर चलते हुए हम अपने इसी मनुष्य जीवन काल में गुरु की शरण में लेकर अपने कर्मों का भुगतान कर लें, क्योंकि यह मौका फिर नहीं मिलेगा। संगत जी, पापों के कारण संसार को धिक्कार धिक्कार है, लेकिन कोई कारण जरूर होगा जो संसार में पाप है, लेकिन धिक्कार है उस इंसान को जो पाप करता है। इसलिए पाप से बचो संगत, और गुरुजी का शुक्राना करो कि गुरुजी धरती पे आपके लिए आए हैं। और गुरुजी ने कहा, तेरा पुत्र चंगा Time आ गया है, तेरा कल्याण होगा, बस गुरु के बताए हुए रास्ते पे चलो।
संगत जी, गुरु जी दो बातें बताते हैं। दो बातों की गिनती करना छोड़ दें। दुख का, खुद का दुख, खुद का दुख और दूसरों का सुख, जिंदगी संगत जी आसान हो जाएगी। गुरुजी समझाते हैं। जय गुरुजी। सदगुरु अपनी कृपा से ऐसी व्यवस्था कर सकते हैं कि शिष्य के शरीर छोड़ने के बाद उसके शेष कर्म किसी आंतरिक मंडल या त्रिकुटी में बैठकर भक्ति के माध्यम से पूरे हो सके और उसे भौतिक रूप में जन्म लेने की आवश्यकता न पड़े। संगत जी, दुनिया फिर से, लेकिन एक ऐसा आमतौर पर तभी होता है जब शिष्य के मन में कोई प्रबल सांसारिक सांसारिक इच्छा या आसक्ति न हो। आमतौर पर अगर किसी सत्संगी का जन्म भी होता है तो वह जन्म पहले की तुलना में बेहतर परिस्थितियों में होता है और उसके पास भजन कीर्तन की अधिक सुविधाएं होती हैं और प्राप्त हो जाती हैं। यह सब आशीर्वाद गुरु जी के धाम में, गुरु जी के शरण में आने के बाद ही मिलता है संगत जी। इसलिए गुरु जी का लख लख शुक्राना कीजिए कि ऐसे गुरु मिले हैं। ऐसे गुरु विश्व में नहीं मिलते। आप सभी जानते हैं, इस दर पे आने के बाद सबकी झोली गुरु जी भरते हैं और गुरु जी ने आज तक किसी सत्संगी से कभी कुछ नहीं लिया, बल्कि जीवन भर कल्याण गुरुजी करते रहे। सबकी पीड़ा को गुरुजी ने कम किया। यहाँ तक कि बड़े बड़े डॉक्टर फेल हो जाते हैं, उसको भी गुरुजी ठीक करते हैं। बड़े बड़े असाध्य रोग संकट सब कट जाता है गुरुजी के पास आने से। इसलिए संगत जी, जब भी समय मिले तो सत्संग सुना करो और सत्संग में जाया करो। बहुत गुरुजी की ब्लेसिंग मिलती है। जय गुरुजी। संगत जी, गुरुजी आगे अपनी संगत को समझाते हैं। बार बार आग में जलाने पर भी सोना अपनी चमक और रंग नहीं छोड़ता है। बार बार काटे जाने पर भी इच्छुदंड गन्ना अपनी मिठास नहीं छोड़ता है। चंदन भी बार बार घिस जाने पर अपनी सुगंध संगत जी नहीं छोड़ता है। ऐसा गुरुजी अपनी संगत को समझाते हैं कल्याण के लिए कि शत्रु के भी गुण ग्रहण करने चाहिए और गुरु के दोष बताने में संकोच नहीं करना चाहिए। यही श्रेष्ठ आचरण है। जिसके पास बुद्धि है उसी के पास बल है। बुद्धिहीन के पास बल कहाँ, क्रोध से मनुष्य की मति मर जाती है, यानी मूढ़ हो जाती है, जिससे स्मृति भ्रमित हो जाती है। गुरुजी कहते हैं, दिन प्रतिदिन एक घंटा ध्यान करें और मानसिक रोगों से बचें। एक घंटे के लिए संसार से दूर होकर अपने आप में डूब जाएं। गुरुजी का सत्संग सुने, सिमरन भजन करें। न कोई स्मृति, विचार, न कल्पना। आप देखेंगे कि यह एक घंटा आपको फिर से युवा बना देगा, नई ताजगी से भर देगा और आप इस संसार में अधिक शांत और ताजा होकर लौटेंगे। आंखों में आश्चर्य और हृदय में अधिक प्रकाश के साथ आप फिर से एक बच्चे सा सरल और सहज हो जाएंगे और यह सब कृपा गुरुजी से होगी। गुरुजी श्रेष्ठ हैं, गुरुजी महान हैं, गुरुजी परमपिता परमेश्वर हैं, गुरुजी साक्षात इस धरती पे मानव रूप में महाशिव हैं, जो सभी संगत का कल्याण करने के लिए गुरुजी आए हैं। जय गुरुजी, शुक्राना Guruji, blessing always Guruji. Guruji कहते हैं कि गुरु दर पे आके कमाल होता है, यहाँ हर गुरु प्रेमी माला माल होता है। बस शर्त इतनी सी है कि सेवा, सत्संग, सिमरन करने से प्यारा सदगुरु सब पर संगत जी मेहरबान होता है। तो आपको जो चाहिए, धन दौलत, ऐसो आराम, सब गुरु जी के दरबार में है। जाप, संकट सब का निवारण गुरु जी के धाम में है। गुरु जी की शरण में संगत आ जाओ, आपका कल्याण निश्चित है। गुरु का बहुत बड़ा दर है, यहाँ से कोई खाली हाथ नहीं जाता। गुरु जी सबका कल्याण करते हैं, जिसका जब समय आता है तो उसको जरूर मिलता है। इसलिए कभी उम्मीद मत खोना, कभी निराश मत होना, आपका भी समय आएगा। मैं जुगनू प्रसाद बिंद गुरुजी से यही बार बार अरदास करता हूँ, सारी संगत के लिए, सभी परिवार के लिए कि हे गुरुजी सबका कल्याण करो। जुड़ा जो बंधन गुरुजी तुमसे, महका मेरा जीवन है, रिश्ता है दिल का गुरुजी, जैसे मैं पानी तू चंदन है गुरुजी, तेरे दर्शन का सुख अमृत है गुरुजी, पूजूं तुझे मैं बारंबार गुरुजी, भूल चूक माफी कर देना गुरुजी, कृपा बनाए रखना दातार गुरुजी, सबका ब्लेस करना गुरुजी। जय गुरुजी, शुक्राना गुरुजी।